हेलो एवरीवन, NIMCET 23 के लिए अब कुछ घंटे रह गए हैं, केवल कुछ घंटे। जब तक आप ये video सुनेंगे कुछ ही घंटे रह जाएंगे, हो सकता है आपके सोने का समय हो जाए। मैंने थर्सडे और फ्राइडे में आपसे कुछ चीजें डिस्कस की थी, बहुत ही इंपॉर्टेंट थी। थर्सडे और फ्राइडे के बाद जब बच्चों के मैसेज मिले, इवन कमेंट्स में भी आपने लिखा, बहुत अच्छा लगा। थर्सडे को मैंने आपको बताया कि क्वेश्चन सॉल्विंग टेक्निक्स में क्या-क्या चीजें हैं जो 22 के पेपर में ध्यान रखना है। यानी आपको मैं ये बात श्योरली बोल सकता हूं कि कल कुछ क्वेश्चन ऐसे आएंगे जो आपको फंसा सकते हैं। अगर आप फंस गए तो आप निकल नहीं पाओगे, नहीं फंसे तो आप समझ लो सिलेक्ट होके आओगे। वो दिखाया था। 22 का पेपर इजी होने के बाद भी टफ क्वेश्चन थे। 23 का पेपर कैसे आएगा? 23 जैसा आएगा। कुछ सोच के मत जाइए, पहले क्या करना है बिल्कुल सोच के मत जाइए, बस एक काम करना है, टाइम पे जाना है। और जिन क्वेश्चन में भी उलझते हैं, कल मैंने फ्राइडे को जब आपके साथ एक सेशन शेयर किया था तो आपसे कुछ ही बातें बोली थी, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात यह बोली थी, मैंने क्रिकेट का एग्जांपल दिया था कि आपको 120 क्वेश्चन आएंगे। क्रिकेट का एग्जांपल इसलिए दिया था कि कब समझ लीजिए 2020 मैच है और आप बैट्समैन हैं और 120 क्वेश्चन ही आएंगे, जैसे 2020 में 120 बॉल आती है। कब किस बॉल को कैसे खेलना है ये बॉल डिसाइड करेगी, यानी आप कितने अच्छे से उसे कैच कर सकते हैं, कितने अच्छे से उसे आप प्लेस कर सकते हैं। हर बॉल पर चौका और छक्का नहीं मार सकते, हर बॉल पे रन नहीं बना सकते, और जिस बॉल पे रन बना देने की कोशिश की और बीच में समझ में आया रन आउट हो सकते हैं, उसमें हमें वापस पवेलियन में भी आना है। यानी कल जब आप क्वेश्चन कर रहे होंगे और हो सकता है आपको कोई क्वेश्चन ना बने, थोड़ा सा बढ़ गए, वापस आ जाइए। आउट होने से अच्छा है वापस आ जाइए। एक रियलिस्टिक होके सोचिए। और आपको मैं हमेशा एक बात बोलता हूं, बेस्ट ऑफ लक जब हम बोलते हैं, बेस्ट ऑफ लक में बेस्ट का मतलब क्या होता है? कल आपको अपना बेस्ट देना है, पर बेस्ट की डेफिनेशन क्या है? बेस्ट रिलेटिव नहीं है, इंडिविजुअल है। आपका अपना बेस्ट देना है। यानी कल अगर आपको 120 क्वेश्चन में से आपको देख के लगता है केवल 40 आते हैं या 60 आते हैं या 90 आते हैं, जो आते हैं वो अगर कराए तो आप अपना बेस्ट दे के आए। जो आते ही नहीं उसका क्या करोगे? उसका कुछ नहीं करना, उस पर सोचना भी नहीं कि मेरा क्या होगा क्या नहीं होगा। जैसे 2019 पेपर में ये हुआ, मैं हर साल जब भी पेपर होता है ये मैसेज हमेशा देता हूं, आप चाहो तो 3 साल पुराना 4 साल पुराना, आज अच्छी बात यह कि यूट्यूब पे सब मिल जाता है आपको। जो मैं अभी वर्ड बोल रहा हूं वो मैंने आज से 4-5 साल पहले भी बोले, हर साल बोलता हूं। तो 2019 के समय जब मैंने बच्चों से बोला कि बेटा जितना बनेगा जैसे अभी बोला उतना ही करना, जो बच्चे 300 नंबर का आता था वो 300 करके आए और सिलेक्ट हो गए, और जिन बच्चों ने सोचा 300 में तो वैसे ही नहीं होना, तुक्के मार दिए, 600 का करके आए, 700 का वो सिलेक्ट नहीं हुए। आपको फिर बोलूंगा पेपर कैसा भी आए डिपेंड करता है आपका क्या बेस्ट है, आप अपना बेस्ट दे सकते हो, उससे ज्यादा नहीं। अगर मान लो आपको 40 ही आते हैं तो बाकी आप कहां से कर लोगे, और करोगे तो गलत करोगे, और गलत करोगे तो जो 40 सही करें उससे भी नंबर गवा दोगे। समझना बात को कि अगर आपको 40 क्वेश्चन आते हैं, एग्जांपल के लिए बोल रहा हूं, हो सकता है आपको 80 आते हो, 90 आते हो, लीस्ट इसलिए बोल रहा हूं कुछ कारण से। अब मान लो आपने 40 कर ली, अब आपके, अब आप सोच रहे हो कि मैं और कर लूं, इतने में तो नहीं होना, तो जो और करोगे वो गलत हो गए, तो आपने 40 से जो कमाया वो गवा दोगे।
हो सकता पेपर 40 का ही हो, और मान लो आपको 80 आते हैं, 90 आते हैं और आप 90 नहीं कर पाए, ये भी दुख की बात होगी। आपको बाहर आके अफसोस होगा 90 बन सकते थे, करे 60। नो, मेरे लिए बेस्ट की एक ही डेफिनेशन है कि जो मेरा बेस्ट है मैं वो दूंगा, यानी जो मुझे पेपर में आता है मैं बस उतना कराया तो इसका मतलब है मैंने अपना बेस्ट कर दिया, बाकी सारी चीजें रिलेटिव्स हैं, कोई दिक्कत नहीं, भगवान मेरे साथ अच्छा करेगा, गॉड हमेशा अच्छा करता है। अगर मेरे लिए एनआईटी अच्छा है तो वो मुझे भेजेगा, नहीं है तो कुछ और अच्छा देगा, पर मैं अपनी बार अपना एफर्ट लगाना कभी कम नहीं करूंगा, अपना बेस्ट दूंगा। कल सुबह उठिए, टाइम पे एक अच्छी नींद लेने की कोशिश करिए, आएगी अच्छी नींद, पर ना भी आए कोई फर्क नहीं पड़ता। सुबह उठ के ये भी मत सोचना नींद अच्छी नहीं हुई क्या होगा, पेपर में जाके सब भूल जाओगे। टाइम पे एडमिट कार्ड लेके जाइए, अपना आईडी प्रूफ लेके जाइए, आईडी प्रूफ में आधार कार्ड, पैन कार्ड, दो आईडी प्रूफ रख लो चलेगा। जैसे कल एक बच्चे ने पूछा सर हमने ना वो लगाया था पैन कार्ड, तो क्या हमें पैन कार्ड लेके जाना होगा? मैंने कहा दोनों ले जाओ भाई, आपने जो लगाया उसके साथ आधार कार्ड रख लो, दो तीन आईडी प्रूफ रख लो, क्या फर्क पड़ता है। पेन पेंसिल, सर पेन ले जाए या पेंसिल आप बताओ, मैं कहूंगा दोनों ले जाओ, क्या फर्क पड़ता है। पानी की बोतल ट्रांसपेरेंट लेके जाइए, मेटल की चीजें लेके मत जाइए, टाइम पे पहुंचिए। ये छोटी छोटी चीजें क्वेश्चन करते समय जब पेपर जैसे ही आए एकदम स्टार्ट मत हो, थोड़ा पेपर को देखो समझो, फिर जो फील आए उसके हिसाब से करना चालू करो। सिंपल से टफ पर जाओ, पहले मैथ्स करना, रीजनिंग करना, ये कोई डिसीजन पेपर डिसाइड करता। फिर भी मेरा मानना है कि 30, 30, 20 और 10 का रेशो होना चाहिए, यानी एम, एल आर और कंप्यूटर ऑब्लिक इंग्लिश, यानी 30 मिनट पहले एक घंटे में मैथ्स को देना चाहिए, 20 मिनट एल आर को और 10 मिनट कंप्यूटर इंग्लिश को। 10 मिनट ही आखिरी है, बस इसी 10 मिनट में जितना बनता कर दिया। फिर इसके बाद इन दोनों को 20-20 मिनट और बचे 20 मिनट डिपेंड ऑन जो सेक्शन सबसे ज्यादा बन रहा हो। ये एक आइडियली तरीका है, बट इस पे भी रिजिड नहीं होना है, ना मैं कहूंगा रिजिड होना है। जैसे कई बच्चे होते हैं जिनका मैथ्स स्ट्रांग होता है पर कई बार वो रीजनिंग पहले कर लेते हैं, जिनका रीजनिंग स्ट्रांग होता है कई बार मैथ्स कर लेते हैं, डिपेंड करता है। और ये गलती मत करना, जो नहीं आता उसको पढ़ने का भी टाइम मत करना। Best long statement question is also time consuming. पहला एक घंटा जितना लीस्ट टाइम कंज्यूमिंग करोगे उतना फायदा। और अगर किसी को, आप कई बार बच्चे पूछते हैं सर हमें कैसे पता चलेगा टफ है, अरे आपको, आप थोड़ा दौड़े और आपको दिख गया बॉलर, कोई फील्डर बॉल फेंक सकता है और आप रन आउट हो सकते हो, तो आप वापस आते हो ना। बस यही बात करनी है, यही पेपर में दो स्टेप के बाद समझ में आ जाएगा, दो स्टेप के बाद आपको ये समझ में आ जाएगा। तो मैंने जो आपको लास्ट दो दिन में चीजें बताई हैं और जो आपने सोचा है, अब समय खत्म। अब ये भी मत बोलना, अभी जैसे कुछ बच्चों के मैसेज से सर कुछ रिवीजन नहीं हो पाया, ये है वो है, सब भूल जाइए, आप कुछ कर नहीं सकते, अब टाइम खत्म। अब मेंटल प्रिपरेशन है, कोई भी जंग दिमाग से जीती जाती है सबसे पहले, फिर वो फिजिकल होती है। आपको अपने दिमाग से जीत के जाना है, आपको अपने पोटेंशियल का पूरा पूरा यूज करना है। अनलॉक योर पोटेंशियल का मतलब होता है आपके अंदर जो क्षमताएं हैं आप उसे अनलॉक, मतलब उसे पूरी तरह से निकाल के आ जाए, देखना रिजल्ट अच्छा आएगा।
कितने करना सेफ है, कितने करना अनसेफ है, कुछ नहीं। जितने बनते हैं उतना करना सेफ है। अगर जितने बनते हैं उससे ज्यादा करोगे तो गलत होंगे और उससे कम करोगे तो आप अनसेफ हो सकते हो। यही बात दिमाग में रखिए। जिस पल पेपर में क्वेश्चन लगे फंसा रहा है, 10 सेकंड का रेस्ट करिए, डीप ब्रेथ लीजिए, पानी पीजिए। पिछले साल, पिछले कई सालों से मैंने देखा जो बच्चे इस टेक्निक को फॉलो करते हैं वो हमेशा पेपर के बाद मैसेज करते हैं कि सर आपकी ये बात बड़ी काम आई, स्ट्रेस हो रहा था, पानी पिया, डीप ब्रेथ करी, फिर बनने लगे। और धीरे धीरे आगे बढ़ते जाएंगे, बनता जाएगा। बढ़ते जाइए, थॉट प्रोसेस मत लाइए, ये मत सोचिए कि होगा कि नहीं, वो सब बात की बात है। आप कल 9 से 11 वो करिए जो आपकी लाइफ का सबसे बेस्ट हो सकता है। बस आप जो कर सकते हैं वो यही कर सकते हैं और उसी पे कोशिश करिए, उसी पे मनन करिए, उसी पे चिंतन करिए और कुछ मत सोचिए। ये जो आप कर सकते हैं उस पे काम करिए, खुश रहिए, बिल्कुल परेशान मत होइए। You are so close to the victory, don't dare give up now. आप अपनी जीत के एक्चुअल में बहुत करीब हैं, आप अपनी जीत के एक्चुअल में बहुत करीब हैं। अब आपके हाथ में आपकी जीत है, अननेसेसरी आउट मत हो जाइए गलत शॉट खेल के। वो लोग जो कई बार गलत शॉट खेलते हैं वो आउट हो जाते हैं। ध्यान रखिए छोटी-छोटी बातों पे, ट्रस्ट करिए, trust yourself, you know more than you think you do. अपने ऊपर जिसको भरोसा नहीं होता वो वैसे भी जीत नहीं सकता। अपने ऊपर भरोसा रखिए, पॉजिटिव माइंड से पेपर दीजिए। ज्यादा कुछ नहीं बोलूंगा क्योंकि आपका माइंडसेट पहले ही कर दिया मैंने। Impetus Gurukul से जुड़े हो, सही जगह जुड़े हुए हो, कभी कोई परेशानी नहीं होगी, ना आज ना कल ना कभी। एक ऐसा चैनल जो आपकी लाइफ चेंजिंग के लिए जाना जाता है, उस चैनल से आप जुड़े हुए। पढ़ाई तो आपने की है, पर आप अपने ऊपर भरोसा करना भी सीखें, ये इंपॉर्टेंट है। अपने ऊपर भरोसा रखिए, अपना बेस्ट दीजिए। कल पेपर के बाद मैं आपके साथ इस पेपर को डिस्कस भी करूंगा, बताऊंगा भी क्या हुआ, पर ये सब भी अभी नहीं, वो सब कल के बाद। सीयूटी पेपर का एनालिसिस क्यों नहीं लिया था, मैंने आपको रीजन बताया कि मैं नहीं चाहता था कि आप उसके बारे में सोचें। एक बार फिर बोलूंगा, आपने वो पेपर कैसे भी दिया हो भूल जाइए, जस्ट फॉर प्रैक्टिस मॉक मानिए। अब आप अपना पूरा 100% देने की कोशिश करिए, आपका 100% ही आपका रिजल्ट होगा। अगर आपने अपना 100% से कम दिया तो आपका रिजल्ट नहीं होगा। इसी को बेस्ट बोलते हैं और यही कर सकते हैं आप। Best of luck, all the best and thank you.